Hey guys, welcome once again. ये सेकंड वीडियो है, सेकंड डिस्कशन है जिसमें हम mobile photography के बारे में बात करने वाले हैं, कैसे आप अपनी mobile photography को इन्हांस कर सकते हैं। सो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आज हम बात करने वाले हैं वो है आपके मोबाइल पे जब आप एक पिक्चर क्रिएट कर रहे हैं, सो आपको कंट्रोल अपने हाथ में लेना है ब्राइटनेस का, डार्कनेस का, क्या चीज़ ब्राइट होनी चाहिए, क्या चीज़ डार्क होनी चाहिए, उस चीज़ को आपको डिसाइड करना है रादर कि आपके कैमरा को। सो, आज मैं इस नॉर्मल एम आई फ़ोन पे शूट कर रहा हूँ। I am not shooting on an iPhone because एक मिथ है कि आईफोन से पिक्चर्स ज़्यादा अच्छी आती हैं। So I thought why not to use a simple ordinary phone which is like a very affordable phone, और आपको कुछ अच्छी इमेज क्रिएट करने का हम टिप देंगे। सो, अब हम डाइव इन करते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे, और मैं अपने मोबाइल पे एक कैमरा ऐप को ऑन कर लेता हूँ जो कि एक डिफ़ॉल्ट कैमरा ऐप है जो मेरे मोबाइल के साथ है। सो, आप देख सक रहे हैं there is a camera person behind the camera. देखिए मेरे सब्जेक्ट के चेहरे पे अगर मैं टैप करूँगा, मैं चाहता हूँ कि वो बैकग्राउंड से ज़्यादा प्रोनाउंस्ड हो, बैकग्राउंड पे काफ़ी लाइट पड़ रही है और मैं चाहता हूँ मेरे चेहरे, सब्जेक्ट के चेहरे पे वो लाइट पड़े, तो मैं अपने एक्सपोजर को ड्रैग डाउन करूँगा। आप देख रहे हैं मेरा चेहरे, उनके चेहरे पे लाइट डेफिनेटली कम हो रही है, लेकिन उनके बैकग्राउंड पे भी लाइट कम हो रही है। सो मैं एक बैलेंस क्रिएट करूँगा जहाँ पे मुझे लगेगा कि मेरे मोबाइल की कंट्रोल में नहीं, ये एक्सपोजर मेरे कंट्रोल में है। सो, यहाँ पे मुझे लगता है कि ये देखिए, ये स्टार्टिंग में मुझे मिल रहा था एक्सपोजर, और ये एक्सपोजर मैंने डायल डाउन करके अचीव किया है। सो, मैं यहाँ पे आपके रेफरेंस के लिए एक शॉट ले लेता हूँ। सो, आप देख पाएंगे कि कैसे मैंने अपने ब्राइट एक्सपोजर को, जो कि कुछ ऐसा दिख रहा था, चेंज करके बिल्कुल कंट्रोल किया है, लाइट को कंट्रोल किया है। And photography is all about taking control of the light. So guys, आपने देखा एक छोटी सी टिप से अपने मोबाइल के एक्सपोजर को, लाइट को कंट्रोल करके आप अपने पिक्चर्स को एक पॉप दे सकते हैं। कई बार हमारे चेहरे पे लाइट ज़्यादा होती है, उसे हम थोड़ा सा कंट्रोल कर सकते हैं, एक्सपोजर को कंट्रोल कर सकते हैं और बेटर इमेजेस अपने मोबाइल के साथ क्रिएट कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, ये कंटेंट आपको हेल्पफुल लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आप डेफिनेटली हमारे साथ अपने कुछ टिप्स भी शेयर कर सकते हैं in the comment section. And अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, please spread this knowledge, share this video, and until next time, keep learning.